Hello friends, welcome to my YouTube channel study with Priya. आज हम 16 से 20 अक्टूबर के बीच के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स को देखेंगे। इसमें देख सकते हैं आप, गेहूँ के समर्थन मूल्य, नासा का अंतरिक्ष यान, साइकी, माखिर अदरक, एशियाई पैरा खेल, विश्व खाद्य दिवस, इन सब के बारे में महत्वपूर्ण करंट अफेयर है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। हमारा पहला क्वेश्चन है 16 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया गया? 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया गया। और साथ ही जान लेते हैं इसकी थीम क्या थी। इसकी थीम थी water is life, water is food, leave no one behind. अगला हमारा प्रश्न है उत्तर प्रदेश से रिलेटेड है, तो यह आर ओ ए आर ओ की दृष्टि से तो और ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। उत्तर प्रदेश में 27 से 29 अक्टूबर तक श्री अन्न महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो यह हमारे लखनऊ में आयोजित किया जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है, हम्म, अगला हमारा प्रश्न है देखिए, किस फिल्म को राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ खोजी फिल्म से सम्मानित किया गया है? तो वह फिल्म कौन सी है? Looking for looking for Chalan. अगला हमारा प्रश्न है, नासा ने हाल ही में एक अद्वितीय धातु समृद्ध क्षुद्र ग्रह का अध्ययन करने के लिए छः साल के मिशन पर एक अंतरिक्ष यान लॉन्च किया है। वह अंतरिक्ष यान कौन सा है? उसका नाम है साइकी है। ये छः साल के मिशन पर एक अंतरिक्ष यान इन्होंने लॉन्च किया है नासा ने, साइकी को। अगला हमारा प्रश्न है, भारत में किस प्रकार के कैंसर के लिए नेक्सकार 19 को मंजूरी दी गई है? तो यह बी सेल लिम्फोमा और ल्यूकेमिया के लिए इस दवा को मंजूरी दी गई है। अगला हमारा प्रश्न है, अगला हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के तमिलनाडु में फॉर्म ब्रेड तिलापिया को प्रभावित करने वाले वायरस का नाम क्या है? तो इस वायरस का नाम है तालिपिया पार्वो वायरस। कहाँ पर? भारत के तमिलनाडु में फॉर्म ब्रेड तालिपिया को प्रभावित करने वाले वायरस का नाम क्या है? तालिपिया पार्वो वायरस। अगला हमारा प्रश्न है, डंपा टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? डंपा टाइगर रिजर्व मिजोरम में स्थित है और ये इसमें सुर्खियों में इस समय आया है क्योंकि यहाँ टॉड की एक नई प्रजाति खोजी गई है, इसी वजह से डंपा टाइगर रिजर्व सुर्खियों में और यह मिजोरम में स्थित है। अगला हमारा है, माखीर अदरक का संबंध किस राज्य से है? तो फ्रेंड्स ये माखीर अदरक का संबंध मेघालय राज्य से है। अद्वितीय मेघालय माखीर अदरक को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है।
हल्दी ट्रिनिटी ये शुरू की गई है। अगला हमारा प्रश्न है, हाल ही में मंचिरेवुला वन ट्रैक पार्क में मेसोलिथिक रॉक कला की खोज किस शहर में की गई थी? तो इसका आंसर होगा हैदराबाद में। मेसोलिथिक रॉक कला की खोज किस शहर में की गई थी? हैदराबाद में की गई थी। अगला हमारा क्वेश्चन है कि कात्यायनी अम्मा जिनका 101 वर्ष की आयु में निधन हो गया, किस राज्य की साक्षरता कार्यक्रम में शीर्ष प्रदर्शन करता थी? तो यह केरल राज्य की साक्षरता कार्यक्रम में शीर्षक प्रदर्शन करता थी। अगला हमारा प्रश्न है, अक्टूबर में किस राज्य के काजू उद्योग को जीआई टैग प्राप्त हुआ है? तो इस समय गोवा के काजू उद्योग को जीआई टैग प्राप्त हुआ है। अगला हमारा है drop of the last cloud के लेखक कौन है? Drop of the last cloud के लेखक हैं संगीता जी, इन्होंने इसकी, इसके लेखक हैं ये। अगला हमारा प्रश्न है, नई दिल्ली में राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सम्मेलन 2023 में राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार किसने प्रदान किया? इसे प्रदान किया है केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री पीयूष गोयल जी ने। याद रखिएगा, हमारे केंद्रीय वाणिज्य मंत्री कौन है? पीयूष गोयल। इन्होंने राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सम्मेलन में राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार को प्रदान किया है। अगला हमारा प्रश्न है, केंद्र सरकार ने, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हम्म? केंद्र सरकार ने 2024-25 सत्र के लिए गेहूँ के न्यूनतम समर्थन मूल्य को कितने रुपए बढ़ा दिया है? तो इसको इन्होंने डेढ़ सौ रुपये बढ़ा दिया, एक सौ पचास रुपये। 2024-25 विपणन सत्र के लिए एमएसपी गेहूँ का न्यूनतम समर्थन मूल्य कितना कर दिया है इन्होंने? दो हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल कर दिया है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, दो हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये, दो हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल। अगला हमारा प्रश्न है, 21 अक्टूबर को टी वी डी वन कहाँ से अपनी पहली परीक्षण उड़ान भरेगा? तो यह टी वी डी वन ये श्रीहरिकोटा से अपनी पहली परीक्षण उड़ान भरेगा। ये क्या है? यह गगनयान मिशन के तहत यह एक परीक्षण होगा। गगनयान भारत का पहला अंतरिक्ष मिशन है। ये गगनयान के तहत ही T D T V D one का पहला परीक्षण होगा और ये श्रीहरिकोटा से अपनी पहली उड़ान भरेगा। अगला हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में कौन under twenty world junior rapid शतरंज 2023 के चैंपियन बन गए हैं? तो ये रौनक साधवानी बने हैं। तेरह साल की उम्र में ग्रैंड मास्टर की इन्होंने उपाधि प्राप्त कर ली है।
अगला हमारा क्वेश्चन है, चौथे एशियाई पैरा खेलों का आयोजन किस देश में किया जाएगा? ये किया जाएगा चीन के हांगझू शहर में किया जाएगा 22 से 28 अक्टूबर तक, ठीक है। और अगला हमारा प्रश्न है, नहीं प्रश्न नहीं है, इसी में एक जानकारी ये है कि अभी जो एशियाई खेल हुए थे, हाल ही में हुए एशियाई खेलों में भारत ने 107 पदक जीते हैं और चौथा स्थान हासिल किया है इसी। और अगला हमारा प्रश्न है, रबी महाअभियान 2023 का शुभारंभ किसने किया है? तो नीतीश कुमार जी ने रबी महाअभियान का शुरुआत किया है ताकि किसानों को जानकारी मिल सके रबी की फसलों के बारे में, उनकी उनकी संपूर्ण जानकारी के लिए नीतीश कुमार ने रबी महाअभियान 2023 का शुभारंभ किया है। अगला हमारा प्रश्न है, सरस्वती सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो तमिल लेखक शिव शंकरी को सरस्वती सम्मान 2022 से सम्मानित किया गया है। अगला हमारा है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा सिक्स लगाने का रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो ये है रोहित शर्मा ने सबसे अधिक छक्के इन्होंने ही लगाए हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है, भारतीय मूल की सत्रह वर्षीय वैज्ञानिक गीतांजलि राव को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस पर किसने सम्मानित किया है? तो इसे इन्हें सम्मानित किसने किया है? व्हाइट हाउस में अमेरिका की प्रथम महिला जिल बाइडेन ने इनको सम्मानित किया है। अगला है झूला घाट सस्पेंशन ब्रिज किन दो देशों को जोड़ता है? तो वह भारत और नेपाल को जोड़ता है। अगला हमारा क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने राज्य नशा मुक्त बनाने के लिए मिशन होप इनिशिएटिव शुरू किया है? तो यह पंजाब सरकार ने इसको शुरू किया है राज्य से को नशा मुक्त बनाने के लिए। इसके साथ ही हमारा अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न हमारा क्या है, राष्ट्रीय हस्तशिल्प प्रदर्शनी गांधी बुनकर मेला किस शहर में शुरू हो गया है? तो यह कोलकाता में प्रारंभ किया गया है। इसका उद्देश्य यह है कि खादी वस्त्रों के प्रति लोगों की रुचि को बढ़ाना, इसकी मार्केटिंग बढ़े, लोग इसका इस्तेमाल ज़्यादा करें, इसीलिए गांधी बुनकर मेला लगाया गया है। और यह 18 अक्टूबर से लेकर इकतीस अक्टूबर तक कोलकाता में चलेगा। इसके साथ ही हमारा अंतिम प्रश्न है, किस संस्थान के ने सस्ते पानी की उच्च लागत शीर्षक से रिपोर्ट जारी की है? तो इसे डब्ल्यू डब्ल्यू एफ ने जारी किया है विश्व खाद्य दिवस के अवसर पर। इस रिपोर्ट के अनुसार जल संकट से खाद्य सुरक्षा को खतरा है। तो फ्रेंड्स, ये है आज के हमारे आज के करंट अफेयर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और देखिए, ये पाँच सात मिनट का हमारा वीडियो है, इसमें आठ मिनट का हो गया है। ये पाँच दिन के हमारे करंट अफेयर्स हैं। इसमें इतनी जल्दी जल्दी कम समय में इतने क्वेश्चन को कराना, वो आप समझ सकते हैं कि हम एक घंटे वीडियो देखते हैं करंट अफेयर के, आधे घंटे के देखते हैं, हमको इतनी ज़रूरत नहीं है। अगर इतना हम अपने किसी सब्जेक्ट पर लगाएं तो ज़्यादा इम्पोर्टेंट, मतलब ज़्यादा अच्छा रिजल्ट भी देगा, ठीक है। तो उसी को ध्यान रखते हुए मैंने इसको अब मतलब पाँच दिनों में एक ही वीडियो में करंट अफेयर का लगाती हूँ, ताकि पढ़ने में भी कम समय लगे और जल्दी आपका ये कवर भी हो जाए। तो फ्रेंड्स, अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक। तब तक के लिए धन्यवाद।